हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करूंगी कल कल से पितृपक्ष प्रारंभ हो रहा है। कल पूर्णिमा तिथि है। पूर्णिमा तिथि का श्राद्ध भी कल होगा और पितृपक्ष भी कल से प्रारंभ हो रहा है। आप सभी तो जानते हैं कि पितृपक्ष में पितरों के लिए दान, तर्पण इत्यादि कर्म किए जाते हैं और जो भी व्यक्ति अपने पितरों को अनदेखा करता है, उनका ध्यान नहीं रखता, उनका इस धरती लोक पे आना भूल जाता है, उसको निश्चित रूप से पितृ जो है दोष लगता है, पितृ ऋण लगता है। तो दोस्तों, इस तरह की बातों से यदि आप अनजान हैं तो ये चीज़ आपको जानना चाहिए। दूसरी चीज़ की बहुत लोगों का प्रश्न आया था कि यदि उनके माता-पिता जीवित हैं तो क्या ऐसे में उन्हें पितृ दोष का भय रहेगा या फिर उनके पितृ जो पितृपक्ष के नियम होते हैं वो उन्हें मान्य होंगे या नहीं। तो इस ये सारी जानकारियाँ आपको इस वीडियो में मिलेगी। दूसरी चीज़ जो कि प्रश्न बहुत अधिक आ रहा था कि पितृपक्ष के दौरान देव पूजा होगी या नहीं, तो ये भी जानकारी आपको प्राप्त होगी। और एक मोटे शब्दों में बात कहूँ आपसे तो गरुड़ पुराण में लिखा हुआ है कि जो भी व्यक्ति पितृपक्ष के दौरान अपने पितरों का आना भूल जाता है, उनका आदर सम्मान, आदर सम्मान उनका क्या है, उनके लिए तर्पण करना, उनको याद करना, यही उनका आना है। और जो इस कार्यों को भूल जाता है उसको उसका भाग्य भी अनदेखा कर देता है। क्योंकि दोस्तों, देवता जो है वो रुष्ट होते हैं और आप उन्हें मना लेते हैं, यज्ञ हवन पूजा पाठ, लेकिन यदि एक बार हमारे पितृ असंतुष्ट होकर के चले गए तो दर दर की ठोकरें खाने से आपको कोई नहीं बचा सकता है। फिर आप इधर तांत्रिक के पास दौड़ेंगे, पंडित के पास दौड़ेंगे, पूजा पाठ इत्यादि सब कुछ करेंगे कि कैसे हमारे ऊपर से पितृ ऋण उतर जाए। तो सबसे अच्छा यही है कि यदि आपके घर में पितरों का श्राद्ध हो, तर्पण हो और आप छोटे हैं, बड़े हैं, आपके माता-पिता भगवान की कृपा से सही सलामत है, तो भी आपको इन नियमों का पालन करना चाहिए। दोस्तों, कहा जाता है कि कुल में जन्म लेने वाले सभी व्यक्ति को अपने पितरों का मान सम्मान करना चाहिए और इसमें कोई समस्या नहीं है। देखिए, श्राद्ध तर्पण तो आपके जो बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, वो करेंगे, लेकिन आप ये काम तो कर सकते हैं कि आप जो है, हमारे शास्त्र में पंचबलि का नियम है। पंचबलि का अर्थ किसी की बलि देना नहीं है, ये मत समझिएगा। पंचबलि करना पितृपक्ष के दौरान बहुत आवश्यक है, यानी कि गोबलि, स्वान बलि, काक बलि, देव बलि और पिपलादि बलि। तो ये इन जीव जंतुओं को भोजन देने के, जो कि मैं आगे अभी आपको बता रही हूँ कि इनका मतलब क्या होता है और क्या इसका अर्थ है, कैसे क्या करना है आपको, तो सारी जानकारियाँ इसमें आपको प्राप्त होंगी। दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये जानिए कि आपको इस समय पूजा करना है या नहीं, क्योंकि बहुत से लोग जो है प्रश्न कर रहे हैं कि दीदी इस समय हमारे पितर आ रहे हैं तो पितृ पक्ष के दौरान हम देव पूजा कर सकते हैं या नहीं। तो बिल्कुल आपको देव पूजा तो करना ही चाहिए किसी भी स्थिति में। देखिए, पितृ आ रहे हैं तो उनका तर्पण, श्राद्ध सब कुछ होता है, लेकिन ऐसे में जो आपकी दैनिक पूजा है उस पर कोई नुकसान नहीं है, कोई भी हानि नहीं है। आप जैसे करते हैं वैसे करते चले आए, कोई समस्या नहीं है। जो लोग अपने पितरों के निमित्त श्राद्ध तर्पण करते हैं उनको उनकी विधि आती होगी, वो स्थान के अनुसार अलग-अलग स्थानों पे अलग-अलग तरीके के श्राद्ध होते हैं। यानी कि सुबह के समय अंजलि में जल भर करके कुसा घास जो है ले करके और अपने पितरों के निमित्त जल चढ़ाया जाता है। तो अलग अलग विधियां हैं जो कि मैं बता नहीं रही हूँ आपको, पंडित जी आपके यहाँ आकर के कराते होंगे। तो जो बड़े बुजुर्ग हैं वो इन नियमों का पालन करेंगे। और घर में यदि आप महिला हैं, बच्चे हैं, जो भी हैं, तो आपको पंचबलि की व्यवस्था करनी चाहिए। अब पंचबलि क्या होती है? गोबलि, श्वान बलि, काक बलि, देव बलि और पिपलादि बलि, यानी कि इन जंतुओं को खाना देना, इन जीवों को खाना देना। गोबलि यानी कि सबसे पहले तो आपको गौ के लिए ग्रास निकालना है। कहा भी गया है कि देखिए गरुड़ पुराण में स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि यदि इस समय गाय को भोजन दिया जाता है तो गया में जो जाकर के अपने पितरों के निमित्त श्राद्ध किया जाता है उसका पुण्य आपको प्राप्त होता है, क्योंकि ये गौ माता को वरदान है कि गया के समान जो है पुण्य की प्राप्ति होती है। यदि आप इस समय गौ माता को भोजन कराते हैं तो निश्चित रूप से आप समझिए कि गया जाकर के आप तर्पण आपके जो बड़े बुजुर्ग हैं वो क्यों करते हैं, इसलिए कि जो भी छूटे हुए पितर हैं या फिर जो पितरों को आपके आत्मा की शांति नहीं मिली है उनके लिए तर्पण हो जाए, तो वैसा ही पुण्य गौ माता को भोजन कराना होता है। तो ये काम आप ज़रूर करें। वैसे ही मैं आपको बताती हूँ, लेकिन नहीं कर पाते हैं तो इस समय तो अवश्य करें। श्वान यानी कि कुत्ता है, कुत्ते को रोटी देना भी आज के इस समय न भूलें, क्योंकि कहा गया है कि हमारे जो पितर होते हैं वो किसी रूप में आपके घर आ सकते हैं, इस बात का ध्यान रखना चाहिए। देखिए वो लोग जो है कि जो लोग ये नहीं मानते हैं उनके लिए ये सारी चीज़ें बड़ी अचंभित करने वाली होंगे, लेकिन हमारे शास्त्र कहते हैं, गरुड़ पुराण कहती हैं, तो उन नियमों को तो हमको मानना ही पड़ेगा, क्योंकि हम नहीं मानेंगे तो अपनी आधुनिकता में आकर के और फिर बाद में हम दौड़ेंगे कि हमारे ऊपर pitradosh लगा हुआ है। तो कुत्ते को यानी कि श्वान बलि देना, काक बलि यानी कि ज़्यादातर आपने देखा होगा, ज़्यादातर हमारे जो पूर्वज हैं वो गरुड़ पुराण में बताया गया है कि कौवे के वेश में, कौवे के रूप में आकर के पिंडदान ग्रहण करते हैं, अपना जो अंश है वो ग्रहण करते हैं। तो कौवे को आजकल रोटी देना यानी कि पितृपक्ष के दौरान रोटी देना अपने आपके पितरों को तृप्त करता है। तो कौवे को बलि यानी कि काक बलि, कौवे को रोटी दें। और देवताओं के लिए भी आप जो है वह जो पूजा हवन जो भी आप करते हैं प्रतिदिन वो भी करते रहें। और चींटियों के लिए भी कुछ न कुछ आप अनाज जरूर निकालें। चींटियों के लिए आप जानते हैं आटा चीनी किसी पेड़ के नीचे आप रख दें, उससे उनको भोजन मिलेगा। तो इसमें आपके देवताओं के अंश, आपके देवता को तो जो है प्रसन्न होते ही हैं, आपके पितरों का अंश भी इससे प्राप्त होता है। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपको पितृपक्ष के दौरान ये कार्य जरूर करना चाहिए। अगली चीज़ है दोस्तों कि पूर्णिमा तिथि के बारे में भी बहुत सारा सवाल आया था कि दीदी कब शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है। तो देखिए मैंने कल के वीडियो में भी आपको बताया कि पूर्णिमा जो है वह 20 तारीख को, जो कि कल है सोमवार के दिन, और प्रारंभ हो रही है पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट पर, समाप्ति अगले दिन यानी कि 21 तारीख को सुबह पाँच बजकर चौबीस मिनट पर। तो जो मैंने उपाय बताया था लक्ष्मी प्राप्ति के लिए, वो कल सोमवार के दिन ही आपको करना है।
अगली चीज़ बता दूं दोस्तों कि पितृपक्ष में यदि आपके दरवाजे कोई आता है भूखा या फिर जो भी आए, एक आप नियम बना लें कि कम से कम यदि आप हमेशा नहीं पूछ पाते तो इस समय तो पूछ लें, उनको पानी के लिए पूछ लें, भोजन करना चाहें तो कर लें। ऐसे मतलब मेरे कहने का एक स्पष्ट अर्थ यह है कि जो भी आए उसको संतुष्ट करें, जितना हो सके यथाशक्ति भोजन जल जो भी हो सके आप उनसे उन्हें संतुष्ट करें। क्योंकि गरुड़ पुराण एक ऐसा पुराण है जिसमें बताया गया है कि मृत आत्मा किसी न किसी रूप में अपने परिजन के यहाँ इस जो पितृपक्ष है उसमें आती आती है। तो इसलिए ये नियम होना चाहिए कि आपके घर जो आए उसको आप संतुष्ट करें, जैसे करना चाहें आप भोजन जल जैसे भी आपको लगे कि आप किसी की मदद कर सकते हैं, सहायता कर सकते हैं, तो बस इस चीज़ को ध्यान रखें। कल पूर्णिमा है तो कल यदि देखिए घर के बड़े बुजुर्ग जो है श्राद्ध तर्पण जल अपने पूर्वजों को देना इत्यादि करेंगे, लेकिन आप जो है वह गंगा जल मिला करके स्नान करें। यदि लक्ष्मी प्राप्ति का आपने पीपल वाला उपाय अब तक नहीं देखा तो देखिए और अवश्य करिए उस उपाय को। बाकी आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कराइए, यदि घर में सत्यनारायण भगवान की कथा कराते हैं तो अति उत्तम। तो ये सारे जो उपाय है वो कीजिए। कल पितरों के निमित्त जो है आप कुछ भोजन कच्चा सीधा जो होता है वो ब्राह्मण को दान कीजिए, मंदिर शिव, शिव शंकर के जरूर जाइए, पूजा आराधना कीजिए, इससे भी पितृ दोष जो है वह शांत होता है और घर में आने वाली मुसीबतों से आपकी मुक्ति मिल हो जाती है। तो ये काम आपको करना है। और दूसरी चीज़ बता दूं दोस्तों कि यदि घर का कोई छोटा बच्चा है, बड़े बुजुर्ग कोई भी है, कोई भी नया सामान खरीद करके इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। बहुत आवश्यक हो तो अलग बात है, लेकिन जैसे हम अपने सुख सुविधा के लिए कोई सामान लाते हैं, जैसे कपड़े हुए और घर की सुख सुविधा के लिए कोई फर्नीचर हुआ, कुछ भी गद्दा हुआ, कोई भी सामान हुआ, तो जिन चीज़ों के बिना आपका काम चल जाएगा, यानी कि कपड़ा यदि आप पंद्रह दिन सोलह दिन नहीं पहनेंगे तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन यदि आपकी दवाइयाँ हैं तो उसको नए सामान में मत गिनिए, दवाइयाँ कराइए, क्योंकि दवाइयों के बिना काम नहीं चलने वाला है। तो ऐसी चीज़ें जो कि आप अपने सुख उपभोग के लिए ला रहे हैं उन चीज़ों को बिल्कुल पितृपक्ष के दौरान न लाएं। कारण ये होता है कि पितृपक्ष के दौरान हमारे पूर्वज जो है वो आते हैं और उनके प्रति हमें श्रद्धांजलि कृतज्ञता दिखाना होता है, तो कोई उत्सव जैसा माहौल, कोई उत्सव जैसा काम हमें नहीं करना होता है। इसीलिए तो इस पितृपक्ष के दौरान शादी ब्याह मुंडन इत्यादि सारे संस्कार वर्जित माने गए हैं। तो ये काम आप कर लें। और दूसरी चीज़ है दोस्तों कि आपको पितृपक्ष में अपने पितरों के लिए जो मैंने बताया उपाय कि आपको प्रतिदिन दक्षिणमुखी होकर एक बार अपने पितरों को याद कर प्रणाम जरूर करना है। तो ये सारे कार्य जो है आप जरूर कर लें। अब आप समझ गए होंगे कि जिनके माता पिता नहीं हैं उन्हें भी पितृपक्ष के नियमों का पालन करना जरूर, उन्हें तो जरूर है, जरूरी है, लेकिन जिनके माता पिता भगवान की कृपा से उनके साथ हैं उन्हें भी अपने पूर्वजों के प्रति कृतज्ञ होना बहुत ज़रूरी है। तो कृतज्ञ होने का मतलब आप समझ सकते हैं कि जो पांच जीव मैंने बताया उनको भोजन दे, ब्राह्मण के लिए कुछ ना कुछ भोजन, कुछ नहीं तो आपके घर जिस दिन श्राद्ध होता है आपके दादा पूर्वज जो भी हैं उनका श्राद्ध होता है, उस दिन तो भोजन ब्राह्मण को जरूर कराएं। इससे घर में सुख समृद्धि आती है और बहुत वर्षों से यदि आपके ऊपर pitradosh लगा हुआ तो वो भी शांत होता है। pitradosh के लक्षण इत्यादि संपूर्ण जो विधि विधान की जानकारियां हैं सब मैंने दी हुई है आपको इसके पहले वीडियो में, और जो चीज़ें आपको नहीं पता था, जो नियम आपको नहीं पता था, वो मैंने आपको इस वीडियो में बताया और उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। एक चीज़ और बता दूँ दोस्तों कि यदि वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कीजिए। आपके लाइक से मुझे बहुत अधिक प्रेरणा मिलती है कि और अधिक आपके लिए क्या अच्छी से अच्छी चीज़ें ला सकूं। दूसरी चीज़ की यदि आपको ऐसी वीडियो अच्छी लगती है तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पे ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो जो कि शास्त्रोक्त होती है वो आपको मिलती है। तो उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।